जय हो जय हो शंकरा, भोलेनाथ शंकरा, आदिदेव शंकरा, हे शिवाय शंकरा, तेरे जाप के बिना भोलेनाथ शंकरा, चले ये सांस किस तरह, हे शिवाय शंकरा। मेरा कर्म तू ही जाने क्या बुरा है, क्या भला, क्या बुरा है, क्या भला। तेरे रास्ते पे मैं तो आँख मूंद के चला, आँख मूंद के चला, तेरे नाम की जोत ने सारा हर लिया तमस मेरा। नमो नमो जी शंकरा, भोलेनाथ शंकरा, हे त्रिलोकीनाथ शंभु, हे शिवाय शंकरा। नमो नमो जी शंकरा, भोलेनाथ शंकरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा। नमो नमो जी शंकरा, भोलेनाथ शंकरा, हे त्रिलोकीनाथ शंभु, हे शिवाय शंकरा। नमो नमो जी शंकरा, भोलेनाथ शंकरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा। बोल शंकर भगवान की जय। सभी का एक बार फिर हार्दिक स्वागत है इस शिव महापुराण के रूद्र संहिता में। रूद्र संहिता का तीसरा प्रकरण हमारा चल रहा है, जिसको पार्वती प्रकरण भी कहते हैं। उसमें हमारा आज चौदहवां अध्याय है, तारकासुर के सताए हुए देवताओं का ब्रह्मा जी को अपनी कष्ट कथा सुनाना, ब्रह्मा जी का उन्हें पार्वती के साथ शिव के विवाह के लिए उद्योग करने का आदेश देना, ब्रह्मा जी के समझाने से तारकासुर का स्वर्ग को छोड़ना और देवताओं का वहाँ रहकर लक्ष्य सिद्धि के लिए यत्नशील होना। बोल शंकर भगवान की जय। बोल भक्त वत्सला माँ पार्वती माता की जय। सूत जी उवाचा, सूत जी कहते हैं, तदंतर नारद जी के पूछने पर पार्वती के विवाह के विस्तृत प्रसंग को उपस्थित करते हुए ब्रह्मा जी ने तारकासुर की उत्पत्ति, उसके उग्र तप, मनोवांछित।
वर प्राप्ति तथा देवता और असुर सबको जीतकर स्वयं इंद्र पद पर प्रतिष्ठित हो जाने की कथा सुनाई। तत्पश्चात ब्रह्मा जी ने कहा, तारकासुर तीनों लोगों को अपने वश में करके जब स्वयं इंद्र हो गया, तब उसके समान कोई दूसरा शासक नहीं रह गया। वह जितेंद्रिय असुर त्रिभुवन का एकमात्र स्वामी होकर अद्भुत ढंग से राज्य करने लगा। उसने समस्त देवताओं को निकालकर उनकी जगह दैत्यों को स्थापित कर दिया। विद्याधर आदि देव योनियों को स्वयं तथा अपने कर्म में लगाया। मुने तदंतर तारकासुर के सताए हुए इंद्र आदि संपूर्ण देवता अत्यंत व्याकुल होने लगे और अनाथ होकर मेरी शरण में आए। उन सबने मुझ प्रजापति को प्रणाम करके भक्ति से भक्ति से मेरा स्तवन किया और अपने दारुण दुख की बातें बताकर कहा, प्रभु, हमारी ही, आप ही हमारी गति हैं, आप ही हमें कर्तव्य का उपदेश देने वाले हैं और आप ही हमारे धाता एवं उद्धारक हैं। हम सब देवता तारकासुर नामक अग्नि में जलकर अत्यंत व्याकुल हो रहे हैं। जैसे सन्निपात रोग में प्रबल औषध भी निर्बल हो जाती है। जब सन्निपात हो जाता है तो जितनी भी रोग होते हैं, वह जितनी भी औषधियाँ होती हैं, वह निर्बल होने लगती हैं और सन्निपात सन्निपात का प्रभाव बढ़ने लगता है। ठीक उसी प्रकार असुर ने भी हमारे क्रूर उपायों को बलहीन कर दिया है। भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र पर हमारी विजय की आशा अवलंबित रहती है। अवलंबित रहती है, परंतु वह भी उसके कंठ पर कुंठित हो गया। उसके गले में पड़कर वह ऐसा प्रतीत होने लगा, मानो उस असुर को फूल की माला पहनाई गई हो। जो सुदर्शन चक्र है, उसका भी प्रभाव नहीं पहुँचा तारकासुर के ऊपर। मुने देवताओं का यह कथन सुनकर मैंने उन सबसे समयोचित बात कही। देवताओं, मेरे ही वरदान से दैत्य तारकासुर इतना बढ़ गया है, अतः मेरे हाथों से ही उसका वध होना उचित नहीं। जो जो जिससे पलकर बड़ा हुआ हो, उसका उसी के द्वारा वध होना ये योग्य कार्य नहीं। विष के वृक्ष को भी यदि स्वयं सींच कर बड़ा किया गया हो तो उसे काटना अनुचित माना गया है। तुम लोगों का सारा कार्य करने के योग्य भगवान शंकर हैं, किंतु वे हमारे कहने पर भी स्वयं उस असुर का सामना नहीं कर सकते। तारका तारक जो है दैत्य स्वयं अपने पाप से नष्ट होगा। मैं जैसा उपदेश करता हूँ, वैसा तुम कार्य करो। मेरे वर के प्रभाव से न तारकासुर का, मैं न तारकासुर का वध कर सकता हूँ, न भगवान विष्णु कर सकते हैं, न भगवान शंकर ही उसका वध कर सकते हैं। दूसरा कोई वीर पुरुष अथवा सारे देवता मिलकर भी उसे नहीं मार सकते। मैं यह सत्य कहता हूँ। देवताओं, यदि शिव जी के वीर्य से कोई पुत्र उत्पन्न हो तो वही तारक दैत्य का वध कर सकता है, दूसरा कोई नहीं। ऐसी बात सुनकर देवता अचंभित हो गए। सुर श्रेष्ठ गण, इसके लिए मैं जो उपाय बताता हूँ वह सुनो। इंद्र को कहते हैं कि आप, मैं ये उपाय बता रहा हूँ, आप उसे करें। महादेव जी की कृपा से वह उपाय अवश्य सिद्ध होगा। पूर्व काल में जिस दक्ष कन्या सती ने दक्ष के यज्ञ में अपना शरीर त्याग दिया था, वही इस समय हिमालय पर उनकी पत्नी मेनका के गर्भ से उत्पन्न हुई है। यह बातें तुम्हें भी विदित ही हैं। महादेव जी उस कन्या का पाणी ग्रहण अवश्य करेंगे। तथापि देवताओं, तुम स्वयं भी इसके लिए प्रयत्न करो। तुम अपने यत्न से ऐसा उद्योग करो जिससे मेनका कुमारी पार्वती में भगवान शंकर अपने वीर्य का आधान कर सकें। भगवान शंकर ऊर्ध्वरेता हैं, उनका वीर्य ऊपर की ओर उठा हुआ है। उनके वीर्य को प्रस्खलित करने में केवल पार्वती ही समर्थ है, दूसरी कोई अबला अपनी शक्ति से ऐसा नहीं कर सकती है। गिरिराज की पुत्री वे पार्वती इस समय युवा अवस्था में प्रवेश कर चुकी हैं और हिमालय पर तपस्या में लगी हुई महादेव जी की प्रतिदिन सेवा करती रहती हैं। अपने पिता हिमवान के कहने से काली शिवा अपने पिता के कहने से काली शिवा अपनी दो सखियों के साथ ध्यान परायण परमेश्वर शिव की साग्रह सेवा करती हैं। तीनों लोकों में सबसे अधिक सुंदरी माँ पार्वती शिव के समान रहकर प्रतिदिन उनके, उनकी पूजा करती हैं। तथापि वे ध्यान मग्न महेश्वर मन से भी ध्यानहीन स्थिति में नहीं आते, अर्थात ध्यान भंग करके पार्वती की ओर देखने का विचार तक नहीं करते, विचार भी मन में नहीं लाते। देवताओं, तुम ऐसा कुछ यत्न करो कि चंद्रशेखर शिव जिस प्रकार काली को अपनी भार्या बनाने की इच्छा करें, वैसी चेष्टा तुम लोग शीघ्र ही प्रयत्न करो। उस मैं उस दैत्य के स्थान पर जाकर तारकासुर को बुरे हट से हटाने की चेष्टा करूंगा।
ऐसा प्रयास करूँगा कि कि वह इन बुरे कार्य, जो कार्यों में लिप्त है, वह उससे दूर हो जाए। अब तुम लोग अपने स्थानों को जाओ। नारद देवताओं से ऐसा कहकर मैंने शीघ्र ही तारकासुर से मिला और मैं बड़े प्रेम से बुलाकर मैंने उसे इस प्रकार कहा, हे तारक, यह स्वर्ग हमारे तेज का सार तत्व है, परंतु तुम यहाँ के राज्य का पालन कर रहे हो, जिसके लिए तुम, तुमने उत्तम तपस्या की थी, उससे अधिक चाहने लगे हो। मैं, मैंने तुम्हें इससे छोटा ही वर दिया था, स्वर्ग का राज्य कदापि नहीं दिया था, इसलिए तुम स्वर्ग को छोड़कर पृथ्वी पर राज्य करो। असुर श्रेष्ठ देवताओं के योग्य जितने भी कार्य हैं, वे तुम्हें, वे सब तुम्हें वही, तुम्हें जितने भी कार्य हैं वे सब तुम्हें वहीं सुलभ होंगे, इसमें अन्यथा विचार करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा कहकर उस असुर को समझाने के बाद मैं शिवा और शिव का स्मरण करके वहां से अदृश्य हो गया। तारकासुर भी स्वर्ग को छोड़कर पृथ्वी पर आ गया और शोणितपुर में रहकर वह राज्य करने लगा। फिर सब देवता मेरी बात सुनकर मुझे प्रणाम करके इंद्र के साथ इंद्रलोक में गए। वहां जाकर परस्पर मिलकर आपस में सलाह करने लगे। सलाह करके वे सब देवता इंद्र से प्रेम पूर्वक बोले, हे भगवान, शिव की शिवा में जैसी भी काम मूलक रुचि हो, वैसा ब्रह्मा जी का बताया हुआ सारा प्रयत्न आपको करना चाहिए। इस प्रकार देवराज से ये संपूर्ण वृतांत का निवेदन करके देवता प्रसन्न पूर्वक अपने अपने धाम को चले गए, अपने अपने स्थान को चले गए। इति श्री रेवाखंडे रूद्र संहिता प्रकरण नाम तृतीय अध्याय नाम चतुर्दश एवं षोडश अध्याय। हमारा सोलह अध्याय तक ये पूर्ण हुआ। अगले अध्याय में हम करेंगे इंद्र द्वारा काम का स्मरण, उसके साथ उनकी बातचीत तथा उनके कहने से काम का शिव को मोहने के लिए प्रस्थान। आज के लिए इतना ही। अपने दास को दीजिए इजाजत। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। हे प्रभु, कृपा बना के रखना, सुनने वालों कृपा बना के रखना, और जो वाचन कर रहे हैं हम भगवान शिव का, शिव की कृपा बनी रहे, माँ जगदम्बा की कृपा बनी रहे, सुनने वालों पर शिव की कृपा बनी रहे, माँ जगदम्बा की कृपा।